हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to another video. तो फ्रेंड्स, आज मैं ले आई हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी। रेसिपी के नाम है एग Rajma रेसिपी। तो यहाँ मैंने कढ़ाई ले लिया, कढ़ाई में डाल दिया मैंने ऑयल। ऑयल में डाल दिया थोड़ा अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा देर मैंने इसे फ्राई कर लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ अंडा। यहाँ मैंने दो अंडा ले लिया और डाल दिया। अंडे को मैं अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी। Rajma तो हम सब बनाते हैं, लेकिन ये जो Rajma का रेसिपी है यह बहुत अच्छा लगता है खाने में और बहुत स्वादिष्ट होता है फ्रेंड्स, और क्विक बन जाता है। यहाँ मैंने डाल दिया हरी मिर्च, टेस्ट के अनुसार नमक। अब मैं इसे फ्राई करूँगी। थोड़ा अंडा का जो खुशबू है वो आने लगा है। अब मैं इसमें थोड़ा मसाला डाल दूँगी। थोड़ा हल्दी पाउडर डालने से उसका जो कलर है वो आ जाएगा। तो आज मैं Rajma ड्राई फ्राई करूँगी। तो Rajma जो है मैंने थोड़ा सा Rajma लिया है आज, और Rajma को मैंने थोड़ा नमक और हल्दी पाउडर डाल के बॉईल करके रख दिया था। अब मैं उसमें डाल दूँगी बारीक कटा हुआ ऑनियन। अब मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी। वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर। पहले जो हल्दी पाउडर मैंने डाला है वो मैंने एग के कलर आने के लिए डाला था। अब मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। मसाला को मैं एक साथ मिला लूँगी और थोड़ी देर फ्राई करूँगी। तो फ्राई हो गया है मेरा जो मसाला है वो। अब मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल दिया फिर से। पहले ऑयल मैंने कम डाला है क्योंकि एग जो है उसको मैंने मुझे फ्राई करना था, इसलिए अब एग फ्राई हो गया है। और मसाला डालने के बाद थोड़ा <clears throat> oil कम लग रहा है तो इसीलिए मैंने ऑयल और थोड़ा ज़्यादा डाल दिया। अब मैं इसमें थोड़ा पानी डाल दूँगी और फिर इसको ढक के रख दूँगी।
तो फ्रेंड्स, ये जो रेसिपी है ये बहुत इजी है और बहुत क्विक बन जाता है और गस हर इंग्रेडिएंट्स जो है वो घर में हमारा मौजूद होता है। अब मैंने डाल दिया थोड़ा पानी। तो मसाला जो है उसका उबाल आ गया है। अब मैं इसको ढक के रख देती हूँ और दस मिनट बाद मैं इसे निकाल दूँगी ताकि मेरा जो मसाला है वो पक जाए और ऑनियन जो है वो भी सॉफ्ट हो जाएगा। तो ये है Rajma. Rajma को मैंने बॉईल करके रख दिया था। थोड़ा पानी बाकी है तो अब पानी सूख गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी Rajma. अच्छी तरह से मैं इसे मिला लूँगी, थोड़ी देर भून लूँगी, फिर इसमें डाल दूँगी पानी। ज़्यादा पानी डालना नहीं है क्योंकि मैंने बताया था ना आप लोगों को कि आज मैं सूखा Rajma बनाने वाली हूँ, Rajma ड्राई फ्राई। तो पानी मैंने डाल दिया ताकि जो मेरा Rajma है वो अच्छी तरह से पक जाए। पकने के बाद में जो पानी है वो मैं, मैं सुखा लूँगी। थोड़ा थोड़ा उबाल आने लगा है। अब मैं इसका ढक्कन लगा देती हूँ। तो लगभग बीस मिनट हो गया है। Rajma जो है वो पक चुका है और उसका पानी जो है वो भी सूख गया है। थोड़ा सा पानी रह गया है, वो मैं सुखा लूँगी। फ्लेम बढ़ा के दे दिया है मैंने, जो पानी है वो धीरे धीरे सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कैसे ग्रेवी हो गया है Rajma, क्योंकि इसमें पानी कम डाला है मैंने इसीलिए। और एग के साथ जब हम Rajma बनाते हैं तो सूखा Rajma ऐसे ही बनाते हैं। तो कलर आने के लिए मैंने यहाँ डाल दिया कश्मीरी ला, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा धनिया पत्ता। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी और थोड़ी देर रख दूँगी।
पाँच मिनट में इसे ऐसे ढक के रख दूँगी ताकि जो पानी बचा हुआ है वो भी सूख जाए। अब मेरा Rajma बन गया है। अब देख सकते हैं पानी जो है वो पूरा सूख चुका है, एकदम ग्रेवी टाइप हो गया है। पूरा गलना भी नहीं चाहिए और पूरा सख्त भी नहीं रखना चाहिए। तो अब मैं इसे सर्व कर देती हूँ फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं एकदम गर्मा गर्म मैंने इसे सर्व किया है और आप भी इसे बनाए खाइए, बहुत अच्छा लगता है और बहुत इजी रेसिपी है ये, इजीली बन जाता है। आज हम इसे खाने वाले हैं राइस के साथ, हमें बहुत पसंद है ये डिश। अब मैं इसे सर्व कर दिया। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यह बहुत अच्छा है और बहुत इजीली बन जाता है फ्रेंड्स। फेसबुक में मेरा पेज है M dot E dot special, वहाँ भी मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।